तो फ्रेंड्स, ये हैं वो तमाम पैकेट्स जिनकी मैं सीड सोइंग करने जा रहा हूँ, जिसके अंदर इंक्लूडेड है peppermint, salad green, Chinese cabbage, red radish, इसके अलावा टर्निप येलो, इसके अलावा लीक और वाइट एग प्लांट, केल, बीन्स एफ और टमाटो और कैरेट, ग्रीन चिली और इसके अलावा टमाटो बेल वाला। तो दोस्तों ये तमाम वो सीड्स हैं जो कि विंटर वेजिटेबल्स हैं। मैं इसकी सीड सोइंग करने जा रहा हूँ। तो इस मकसद के लिए मैंने सबसे पहले प्रिपेयर किया है मीडिया, जिसके अंदर मट्टी है। मट्टी देख सकते हैं, मट्टी बिल्कुल भुरभुरी है और मट्टी को मैंने बिल्कुल नरम रखा है। इन सीड इस मट्टी से हमने फिल करने हैं ये ये तमाम पॉट्स। तो दोस्तों मिलता हूँ पॉट्स फिलिंग के बाद। तो फ्रेंड्स अब मैं कर चुका हूँ पॉट्स को प्रिपेयर, जिसके अंदर मैंने ऐड करना है ये मीडिया। तो आप बिल्कुल देख सकते हैं ये मट्टी के अंदर से मैंने तमाम फजूल चीज़ें निकाल दी हैं जो कि इसको हार्ड करें। तो बिल्कुल आप देख सकते हैं मैंने
इसके अंदर मैं ऐड कर रहा हूँ मट्टी जो कि है रिवर की मट्टी, यानी कि दरिया की भर मट्टी, जिसको आम ज़बान में भल भी कहते हैं, क्योंकि भल बेइंतहा न्यूट्रिएंट रिच और नेचुरल कंपोजिशन में होती है सॉइल। तो दोस्तों बिल्कुल हम ऐसी कमाल की सॉइल ऐड करेंगे इसके अंदर जो कि हमारे प्लांट्स को बिल्कुल अच्छे से ग्रो करने में हेल्प करेगी। इस मकसद के लिए इसके अंदर हम डिफरेंट न्यूट्रिएंट्स ऐड करते हैं, जिसके अंदर शामिल है होम मेड कंपोस्ट। और दोस्तों इसके अलावा इसके अंदर मैंने ऐड किया है डिफरेंट नेचुरल पेस्टिसाइड्स और इंसेक्टिसाइड्स, जिसको कहते हैं नीम लीव्स। जी हाँ दोस्तों, नीम केक भी हम ऐड कर सकते हैं, लेकिन उससे जो सबसे सस्ती बात आती है वो है नीम लीव्स। नीम लीव्स को भी ऐड कर दो तो वो बहुत कमाल का होता है, जो कि डिकम्पोज नीम लीव्स होते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं सॉइल बेइंतहा कमाल किया। फ्रेंड्स, अगर हम चाहते हैं कि हमारा garden और हमारे प्लांट्स प्रोडक्टिव हो और बिल्कुल फ्रूटिंग करे, तो दोस्तों हमें अपनी organic gardening में जिस चीज़ का सबसे ज़्यादा ख्याल रखने की ज़रूरत होती है वो है सॉइल। और हमें सॉइल को मेंटेन रखने के लिए बेइंतहा स्टेप्स उठाने पड़ते हैं और स्ट्रेटजीज लगाने पड़ती हैं ताकि सॉइल की माइक्रोबियल लाइफ बिल्कुल अच्छे से रहे और हमारी जो प्लांट्स की रूट्स हैं उनको न्यूट्रिएंट्स अवेलेबिलिटी इंश्योर होए। जी हाँ दोस्तों, इस मकसद के लिए हम इसके अंदर बिल्कुल नेचुरल तरीक़ों पर अमल करते हुए हम बिल्कुल नेचुरल तरीक़ों के तहत अपनी स्ट्रेटजी को डेवलप करेंगे और ऐसी स्ट्रेटजी जो कि नेचर से कोहेरेंस हो और एंटी उसके ना हो। तो इस मकसद के लिए हम इसके अंदर बिल्कुल वही तरीके यूज़ करेंगे जो कि सिंथेटिक ना हो और केमिकल ज़्यादा ना हो। इसलिए हम इसके अंदर बिल्कुल ऑर्गेनिक मेथड्स जैसा कि मैंने आपको बताया, हम होममेड कंपोस्ट और डिफरेंट चीज़ें ऐड करेंगे। बिल्कुल आप देख सकते हैं इसके अंदर अब मैं टोमेटो के सीड्स को लगाने जा रहा हूँ, जो कि सबसे पहला मेरा पॉट है। और इस तरह मैं आपको तमाम बातें बताता रहूँगा कि मैं कौन कौन से सीड्स इन पॉट्स में लगा रहा हूँ, जो कि मैं पनीरियाँ तैयार करूँगा और जब इसकी पनीरी बन जाएगी मैं आपके साथ वो अपडेट भी शेयर करूँगा। तो बिल्कुल आप देख सकते हैं मैं टमाटर के सीड्स इस पॉट में लगा रहा हूँ। हम अगर सीड्स के मुतलिक बात कर ले तो दोस्तों हमें सबसे पहले जो सी अपने garden की प्रोडक्टिविटी और garden की हर हरियाली के लिए जिस चीज़ का ख्याल रखना होता है वो है कि हम क्वालिटी सीड्स ख़रीदें। तो बिल्कुल मैं अपने garden के लिए तमाम सीड्स क्वालिटी वाले सीड्स ख़रीदता हूँ जो कि सिटी सीड्स के ही होते हैं, क्योंकि दोस्तों इनके सीड्स नहायत ही अच्छी क्वालिटी के होते हैं और सस्ते भी होते हैं। और दोस्तों बिल्कुल कमाल की इनकी ग्रो इनकी सीड्स की ग्रोथ है और बिल्कुल मेरा garden ग्रीन और लश है। आप देख सकते हैं मैं अपने चैनल पर अपने garden की काफ़ी वीडियोस शेयर करता रहता हूँ। बिल्कुल दोस्तों आपको भी मैं ये सजेस्ट करूँगा कि आप भी अपने garden की इक्विपमेंट्स की बाइंग के लिए बिल्कुल इनसे रब्ता करें। तो इनकी शॉप का एड्रेस बिल्कुल स्क्रीन पर आ रहा है और आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स मैंने अपने garden में अब सर्दियों की पनीरियाँ ग्रो करनी स्टार्ट कर दी हैं और इसके अलावा मैंने कल भी सीड्स को सो किया है जो कि दूसरे पॉट्स के अंदर, जो कि मैं आपके साथ शेयर करूँगा। आप मेरे साथ बने रहिए। दोस्तों ये तकरीबन टोटल बारह या तेरह ये ग्रो बैग्स है जिसके अंदर मैं सीड सोइंग कर रहा हूँ, डिफरेंट वेजिटेबल्स की सीड सोइंग कर रहा हूँ। बिल्कुल आप देख सकते हैं इसके अंदर कमाल कमाल के वेजिटेबल्स हैं और इसके अलावा मैं जब ये सीड्स जर्मिनेट कर देंगे मैं इनको अपने रेस बेड के अंदर शिफ्ट कर दूंगा। और दोस्तों वो वीडियो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा जो कि तकरीबन इसकी जर्मिनेशन पीरियड के बाद की है। तो मैं आपके अपडेट रखूंगा दोस्तों, मेरे चैनल urban kitchen gardening के साथ बने रहिए ताकि फ्रेंड्स ये मैं सो कर रहा हूँ ग्रीन बीन्स। जी हाँ दोस्तों, ग्रीन बीन्स के अपने ही हेल्थ बेनिफिट्स हैं। और दोस्तों सबसे पहले इंपॉर्टेंट जो सबसे बात आती है, अगर organic gardening की रिक्वायरमेंट क्यों होती है, इसकी रिक्वायरमेंट इसलिए होती है ताकि हम सेहतमंद ज़िंदगी गुजार सकें। जी हाँ दोस्तों, वरना तो सब्जियाँ तो बाज़ार में भी मिल जाती हैं और हमें नहीं पता कि वो किस तरह ग्रो की जाती है, साफ़ पानी पर, गंदे पानी पर, उनको कौन कौन से इंसेक्टिसाइड्स, पेस्टिसाइड्स या किन केमिकल से ट्रीट करके उनको उगाया गया है और हमें ये भी नहीं पता कि उनको कौन से फर्टिलाइज़र्स दिए गए हैं। तो दोस्तों यही सबसे बड़ी रिक्वायरमेंट होती है कि जो से organic gardening की रिक्वायरमेंट यानी कि नीड ही यही होती है बेसिकली कि वो हम अपने सामने, अपनी आंखों के सामने खुद वेजिटेबल्स को ग्रो करें जो कि बाद में हमने खानी होती हैं, ताकि ये हमारी हेल्थ और वेल्थ गेन हो सके। वरना तो ये सब कुछ तो बाज़ार में भी मिल रहा है। और दोस्तों इसके अलावा अगर हम organic vegetables की बाहर से ख़रीदने की बात करें तो organic vegetables इस कदर महंगी है कि उतने पैसों में तो अपना घर में ही होम garden डेवलप हो जाता है। इसी वजह से मैंने अपने garden को बनाया है। इन्हीं तमाम फैक्टर्स को देखते हुए मैं आपको भी सजेस्ट करूँगा कि आप भी अपने घर में लाजमी एक ऑर्गेनिक garden बनाएं ताकि आपकी हेल्थ और वेल्थ गेन हो सके और दोस्तों आपकी सेहत बहाल हो सके। और दोस्तों उनके लिए तो ये बिल्कुल बेइंतहा ज़रूरी है जिनके साथ कोई भी हेल्थ कंडीशन चल रही है। आपको मैं एक और बात बताऊं तो डॉक्टर टेरी वेल्स जो कि मल्टीपल स्क्लेरोसिस की पेशेंट थी, उन्होंने बिल्कुल सजेस्ट किया है कि आप अपने घर में एक ऑर्गेनिक garden बनाएं और organic vegetables खाएं और एक बाउल ग्रीन यानी कि leafy vegetables का डेली लाजमी खाएं, क्योंकि दोस्तों इससे बेइंतहा हेल्थ के बेनिफिट्स होते हैं। और मैं आपको बिल्कुल सजेस्ट करूंगा कि आप अगर gardening की नॉलेज हासिल करना चाहते हैं तो मेरे चैनल urban kitchen gardening पे बेइंतहा gardening की वीडियोस हैं। तो दोस्तों इस एपिसोड में अब तक इतना ही। मज़ीद आने वाली एपिसोड्स में मैं आपके साथ मज़ीद इन्फॉर्मेशन शेयर करूँगा। अस्सलाम वालेकुम।